Hello guys and welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग trading discipline के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत कम लोग इसके बारे में बात करते हैं और सही प्रोसीजर क्या है। जब भी beginners मार्केट में आते हैं उनको डिसिप्लिन भी कुछ होता है ये पता ही नहीं होता, उनको कौन से रूल्स फॉलो करने ये पता ही नहीं होता। तो इसीलिए आज हम लोग डिसिप्लिन को किस तरह से लाना है, कौन से मेन पॉइंट्स होते हैं, कब आपको सिस्टम को क्लोज करना है, कब डिटेल में हम इसके बारे में बात करेंगे, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो आप सभी लोगों ने एक सेंटेंस सुना होगा और नहीं सुना है तो अभी सुन लीजिए कि trading is 80% psychology and 20% trading setup. यानी कि जो भी सेटअप स्ट्रैटेजी के पीछे आप भागते हो वो सब सिर्फ 20% कंट्रीब्यूट करता है सक्सेसफुल ट्रेडिंग में, और साइकोलॉजी 80% होता है, ठीक है। लेकिन साइकोलॉजी के ऊपर मैंने ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस बना रखी है, साइकोलॉजी क्या होती है जो लोग आपको नहीं बताते वैसी वीडियोस मैंने ऑलरेडी बना रखी है, तो वो आप देख सकते हो। लेकिन बहुत कम लोगों को ये पता है कि ये जो 80% साइकोलॉजी है इसका भी 80% आता है discipline. Most important thing is discipline. अब डिसिप्लिन क्यों इंपॉर्टेंट होता है ये हम लोग देखेंगे, ठीक है। सबसे पहली बात कि डिसिप्लिन होना चाहिए ये आपको कोई बताता ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे डिसिप्लिन के अंडर कौन से फैक्टर्स आते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट होता है सेल्फ कंट्रोल, ठीक है, emotion control, emotion control, self control, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। ओवर ट्रेडिंग को कंट्रोल करना, ये सारी चीज़ें डिसिप्लिन में आती है। अब, अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। फॉर एग्जांपल आपका 3 से 4 दिन लॉस हो रहा है, ठीक है। तो लॉस करना ये कोई गलत बात नहीं है, सभी का होता है, मेरा भी होता है, सभी, सभी ट्रेडर्स का होता है। लेकिन जो चीज़ आपको और प्रोफेशनल ट्रेडर्स को अलग करती है वो है कितना लॉस वो लोग लेते हैं, उनके लॉस में भी डिसिप्लिन होता है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, अगर आपका 500 का रिस्क लिमिट है डेली, तो आप लोग कोशिश करोगे कि 450 तक ही मैक्सिमम लॉस लोगे, बाकी ब्रोकरेज वगैरह मिला के ये 500 तक चला जाएगा, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। तो प्री डिफाइंड रिस्क अगर आप डेली 3-4 दिन भी कंटिन्यूस लॉस करते हो और आप डिसिप्लिन के साथ जब भी आपका ट्रेड चलता है एटलीस्ट अगर वन इस टू टू भी लेते हो तो 2 दिन में आपके पैसे रिकवर हो जाते हैं। तो रिकवरेबल लॉस करना ये भी एक डिसिप्लिन का पार्ट होता है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको नहीं पता होगा। जैसे कि अब बहुत लोग क्या करते हैं, एक बार अगर उनका लॉस हो गया, ठीक है, उनकी रिस्क लिमिट तो थी 500, अब लेकिन वो लोग क्या सोचते हैं, बहुत अच्छा सेटअप दिख रहा है, चलो यहाँ पे और एक बार ले लेता हूँ ट्रेड। तो वो क्या होता है, 500 का लॉस कन्वर्ट हो जाता होता है 1000 में। अब उनको क्या लगता है 500 ही ठीक था, मैं क्या करता हूँ और एक ट्रेड ले लेता हूँ और इसको रिकवर करके 500 पे क्लोज कर देता हूँ। लेकिन ये फिर 2000, 1500 ये सार इस तरह के लॉस में कन्वर्ट होने लगता है। तो ये भी डिसिप्लिन है। तो आप लोग देख रहे हो कि किसी किस तरह से आप लोग 500 पे क्लोज करके कल आने के बजाय आज ही इतना लॉस कर रहे हो कि बाकी आने वाले 10 दिनों तक आपको ये लॉस रिकवर करने में ही आपका माइंडसेट बिजी हो जाएगा। तो आपका माइंडसेट किस तरह से काम करेगा, उस दिन मेरा 2000 का लॉस हो गया था, अभी मैं इसको मतलब प्रॉफिट करना चाहिए, मुझे रिकवर करना है। रिकवरी वाले मोड में कभी जाइए ही मत आप। प्री डिफाइंड रिस्क लेते रहिए और मार्केट से डेली सीखते रहिए। अब और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपने खुद के लिए लिमिटेशंस सेट कर दिए, ठीक है, लिमिटेशंस मतलब किस तरह की लिमिटेशंस, देखिए फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपने एक ट्रेड ले लिया और आपका एक एस एल हो गया, ठीक है, बंद कर दीजिए। सिंगल ट्रेड पर डे बहुत अच्छी चीज़ होती है। जैसे आपने सुना होगा an apple a day keeps doctor away, वैसे ही सिंगल ट्रेड अगर आप लेते हो तो आपका अकाउंट खाली कभी नहीं हो सकता। आप अगर सिंगल ट्रेड में क्लोज करते हो तो आप कल आओगे वन इस टू टू भी अगर लोगे तो फिर से आपका प्रॉफिट रिकवर हो जाएगा, मतलब लॉस रिकवर हो जाएगा और आप फिर से प्रॉफिट में आ जाओगे। और एक चीज़ जो बहुत लोगों को समझती नहीं है वो है कि अगर बाय चांस आपको एक बहुत अच्छा सेटअप दिख रहा है, जो भी होगा आप जिस भी सेटअप पे लेते होंगे, वो अगर आपसे मिस हो गया तब भी आपको ट्रेडिंग बंद कर देनी चाहिए। ये आपको कोई, कोई भी नहीं बताएगा। क्यों नहीं बताएगा? क्योंकि सिंपल सी बात है, अगर एक मूव अच्छा मूव अच्छा सेटअप बता के मार्केट निकल चुका है, ऑलरेडी मार्केट निकल चुका है, आपके हाथ से निकल चुका है, तो फिर से आप कैसे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि और एक अच्छा सेटअप मिलेगा फिर आप ट्रेड लोगे। तो जब भी आप एक अच्छा मूव छोड़ देते हो या फिर मिस हो जाता है बाय चांस, या फिर आप, अ, फोमो के कारण या फिर डर के कारण नहीं ले पाते, आपको लग रहा है ये चलेगा नहीं चलेगा, तो आपने तो देख लिया ना कि निकल गया ये मूव। एक अच्छा मूव निकलने के बाद भी आप ट्रेडिंग को बंद कर दीजिए, क्योंकि मूव निकल चुका है, जिसने कमाना था उसने कमा लिया। अब आप क्या करोगे, और दो घंटा बैठोगे और जितना देर आप स्क्रीन के सामने बैठोगे उतना आपका मतलब फियर ऑफ मिसिंग आउट बढ़ता जाएगा। आपको हर दो मिनट में एक अच्छा सेटअप दिखेगा, आपको लगेगा कि यहाँ पर ले लेता हूँ, कोई बात नहीं, पहले वाला मिस हो गया तो अभी ले लेता हूँ, अभी ले लेता हूँ करके आप लॉस में कन्वर्ट हो जाओगे। तो ये जो बेसिक सी चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ों को डिसिप्लिन बोलते हैं। बोलने को तो हर कोई बोल देता है कि एटी परसेंट डिसिप्लिन चाहिए, ट्वेंटी परसेंट सेटअप होता है, लेकिन डिसिप्लिन को फॉलो करना ये आपके हाथ में। आप लोग सर्च करते हो स्ट्रैटेजी के ऊपर, ये सेटअप के ऊपर, तो ये सारी चीज़ों से बेटर है आप खुद को इम्प्रूव कीजिए। लॉस कर रहे हो कोई बात नहीं, लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर आप पाँच हज़ार रुपये एक दिन में उड़ाने के बजाय पाँच सौ या फिर टू फिफ्टी रुपीज़ दस पंद्रह बीस दिन एक महीने में अगर उड़ाते हो, तो ये वाला जो ट्रेडर है जो कम लॉस लेता है, और ठीक है लूजिंग अमाउंट दोनों की सेम है, ये एक दिन में उड़ा रहा है, लेकिन इसको ये, ये वाला जो ट्रेडर है ये डिसिप्लिन के साथ भले ही उसका लॉस हो रहा है, लेकिन जो सीखने को मिलेगा दो महीने बाद, जिसके पास ज़्यादा नॉलेज होगा वो ये वाला ट्रेडर होगा और इतना लॉस वो एक दिन में रिकवर कर सकेगा। तो डिसिप्लिन से अगर आप लॉस भी करते हो कोई बात नहीं, आप सीख जाओगे, सीख जाओगे। सीखने पर फोकस करो, है ना। ओवरनाइट कोई भी यहाँ पे प्रॉफिटेबल नहीं होता। ओवरनाइट किसी को भी कोई भी लखपति या लाख रुपए दिन का नहीं बनाने लगता है। आपको टाइम देना पड़ेगा, आपको वेट करना पड़ेगा, आपको डिसिप्लिन के साथ ट्रेडिंग करते रहनी पड़ेगी। जब आपको मार्केट समझ में आ जाएगा, ऑटोमेटिक आपके जो लॉसेस है वो रिकवर होने लग जाएंगे। रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो करते रहिए और हमेशा डिसिप्लिन को फॉलो करते रहिए। ट्रेड अगर गलत होता है बंद कर दीजिए, ट्रेड अगर मिस होता है बंद कर दीजिए।
लॉस होता है मिस कर दीजिए, प्रॉफिट भी होता है तो ज़्यादा लालच ना करके बंद कर दीजिए। तो सिस्टम को क्लोज़ करना बहुत अच्छा एक आंसर है जिसको डिसिप्लिन रहना है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। beginners आते हैं तो उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाई थी कि डिसिप्लिन किस तरह से रहना है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और मेरी बाकी वीडियोस देख लीजिए। ये वाली वीडियो थोड़ी बेसिक थी, लेकिन बाकी मैंने जेन्युइन और प्रैक्टिकल कंटेंट ऑलरेडी अपलोड कर रखा है अपने चैनल पर, तो आप लोग देख सकते हो। तो thank you for watching this video guys, see you in the next video. Thank you.